So, hi guys, आझ की इन वीडियो बड़ी ही कमाल की होने वाली है, क्योंगे इस PUBG Mobile India से रिलेटर बड़ी बड़ी बीड़ निकल कर सामने आ रही है कि PUBG Mobile India की जो रिलीज डेट है वो guys लगभख कन्फरम हो चुकी है और गयाईस जैसे कि आप सब को साहथ पता जी है तो इससे आप समझ सकते हैं कि PUBG Mobile Game को लेकर इंडिया में कितना ज्यादा क्रेज है और गाइस एक न्यूज और निकल कर सामने आ रही है PUBG Mobile India से रिलेटेट की जो की एक बंदा है क्या नाम है उनका मैक्स टर्न जो की एक यूट्यूबर है उन्होंने गाइस अपने ट्विटर हैंडल में एक ट्विट किया था जिसमें उन्हें बताया था कि उन्हें PUBG Mobile India का मेन अप्लिकेशन मिल गया है और हला कि उन्होंने ये भी बोला था कि जो PUBG Mobile India के सर्वर है वो अभी वर्क नहीं कर रहे हैं और गाइस उसी ट्विट के नीचे री ट्विट करते हुए उन्हें ने लिखा था कि इसका मतलब है गाइस इन्होंने ये बोला था कि PUBG Mobile India का जो ये ऐफ है वो कुछी बंदों को अभी प्रोवाइट किया गया है और इसके बाद गाइस उन्हें ने अपना ये ट्विट जो है वो डेलीट कर दिया था और अभी अगर आप जाकर देखोगे इनके ट्विटर हैंडल में तो आपको ऐसा कोई भी ट्विट देखने को नहीं मिलेगा तो ये ट्विट इसने अपने मन से डिलीट किया था या फिर किसी ने डिलीट करवाया था तो ये बात तो गाइस सिर्फ मैक्स्टन को ही पता होगा लेकिन एक गुड़ निकल कर ये सामने आ रही है पजी मोबाइल इंडिया के रिलीज देट से रिलेटेब और यहां पर इस वीडिम में आपको पूरा प्रूब भी दिखाने वाला हूँ और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर येलो कलर से हाइलाइट किया गया है यहा पीस ओफ इंफरमेशन सौल्ड वी टेकेन वी थे पिंच ओफ सौल्ड और इसका गाइस मतलब क्या है मैं आपको हिंदी में भी समझा देता हूँ इसमें लिखा है गाइस इंडिया टीवी की एक रिपोर्ड में दावा किया गया है कि पब्सिंवाइल इंडिया दिसंबर के पहले सब्ता में लॉंच होगा कभी एक दिसंबर से पान दिसंबर के बीच क्योंकि कंपनी को खेल के लॉंच की तारीक की पुष्टी नहीं करनी है तो इस मतलब यहां पर साफ है कि पब्सिंवाइल इंडिया दिसंबर के फर्स्ट वीक के किसी भी दिन आपको पब्सिंव इसम बीच की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पब्सिंवाय इंडिया जो है वह दिसंबर के फास्ट वीक में लॉंच हो सकता है आप इस पब्सिंवाइल इंडिया गेम को ले करके कितना जज्यादा एक्साइडिटेट हैं यह मेरे को कॉमेंट करके जरूर बताना और